Guys, welcome to channel UPSSSC ka ADDA. I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही होगी। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, आज संडे है और हम डिस्कस करने वाले हैं UPSSSC की रीजनिंग को। तो आज के दिन हम डिस्कस करेंगे जूनियर असिस्टेंट 2016 का री एग्जाम जो 2019 31 मई को हुआ था। ठीक है, तो 20 क्वेश्चंस इसमें पूछे गए थे। तो आज की वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी। जो भी जूनियर असिस्टेंट 2022 और वीडियो 2018 री एग्जाम के एस्पिरेंट हैं वो इन वीडियोस को ज़रूर देखें। ठीक है, प्लेलिस्ट में आपको UPSSSC reasoning के नाम से एक फोल्डर मिल जाएगा, वहाँ से आप सारी वीडियो एक्सेस कर सकते हैं। 10 वीडियो ऑलरेडी उस प्लेलिस्ट में ऐड है। हम हर संडे डिस्कस करते हैं एक पेपर को जिसमें रीजनिंग आई होती है। ठीक है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और साथ ही लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ठीक है, फिर उसके बाद भी अगर आपका कोई आपका बात है, कोई आपका कोई डाउट है, वो नीचे कमेंट बॉक्स में भी आप मेंशन कर सकते हैं, या फिर जो हमारा चैनल है जिसका लिंक अभी आप यहाँ देख रहे हैं टेलीग्राम पर UPSSSC ka ADDA, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। डेली 100 प्लस क्वेश्चंस वहाँ पोस्ट किए जा रहे हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए फिर देर ना करते हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन जो था वो था, यदि P का अर्थ प्लस है और Q का अर्थ माइनस है, और यहाँ पर मिस हो गया, R होगा। ठीक है, R का अर्थ मल्टीप्लाई है और S का अर्थ जो है वो डिवाइड है। तो हमें ये जो इक्वेशन दे रखी है इसका आ, बताना है। ठीक है, तो 20, R का मतलब गुणा है तो R लिख देंगे, 5, P का मतलब प्लस है तो प्लस लिख देंगे, 10, और Q का मतलब जो है, सॉरी ये Q है, R नहीं है, अच्छा Q ये है, Q का मतलब माइनस है, ठीक है, तो माइनस लिख देंगे 20, और S का मतलब डिवाइड है तो डिवाइड लिख देंगे 10। अब ये सॉल्व करना है, तो ये सॉल्व कैसे होगी, जब इतने सारे साइन आ जाते हैं तो हम बॉडमास को फॉलो करते हैं। तो यहाँ से हमें 2 मिलेगा, यहाँ से 100 मिलेगा, प्लस 10 है और माइनस 2, ठीक है, तो 110 माइनस 2 यानी कि 108 जो होगा वो इसका ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, दिया गया है ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है ये। निम्न जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। ठीक है, ये सारा कोडिंग इन्होंने दे रखी है और पूछा क्या है हमसे, ये पूछा है कि m plus n hash L हो तो कौन सा सत्य होगा। ठीक है, तो हम बना लेते हैं रिलेशन m प्लस एन, यानी कि ये वाला है m और ये n, तो इसका मतलब m n, m जो है वो n का पिता है, तो पिता को हम ट्रायंगल में रखते हैं, मतलब जो मेल होता है उसको ट्रायंगल में रखते हैं। तो एन का भी हमें पता नहीं है, तो एन को हम ना तो सर्किल में रखेंगे ना ट्रायंगल में, ठीक है। अब क्या है, एन हैश एल, यानी कि N L N L, N जो है वो एल की पुत्री है। ये पुत्री है किसकी, एन की, एन की पुत्री है। अब ये इनके पिता हैं, तो ये आपस में कौन हो गए, ये ये हस्बैंड वाइफ होगा आपस में, ठीक है। तभी तो ये इनकी पुत्री हुई, क्योंकि ये इनके पिता हैं, ये इनके पिता हैं और ये इनकी पुत्री हैं, तो फिर ये आपस में कौन कौन हुए, ये एम और एन, ये हस्बैंड वाइफ हो गए, ठीक है। अब देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं ऑप्शन क्या है। एम जो है वो, अच्छा, सारे लिख दिए, एल होगा यहाँ पे। एम जो है वो एल का भाई है, यहाँ से हमें भाई नहीं उसकी बीवी दिख रही है, ठीक है। एम जो है एल का पिता है ना, एम जो है वो एल का पति है, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से असंगत को चुनिए, ठीक है, जो अलग है उसको चुनो, यानी कि शेर जो है वो कहाँ रहता है, मांद में रहता है। पक्षी कहाँ रहते हैं, घोंसले में रहते हैं। बिल्ली मियाऊ तो करती है लेकिन बात चल रही है यहाँ पर रहने की, ठीक है, तो यहाँ से यही हट जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। मधुमक्खी जो है वो कहाँ रहती है, छत्ते के अंदर, ठीक है, तो रहने की बात चल रही है कि कौन कहाँ रहता है, तो बिल्ली मियाऊ करती है, मियाऊ में रहती नहीं है, ठीक है। अगला है, आ, उस विकल्प का चयन करें जो चौथे चित्र में वही संबंध रखता है जो पहले चित्र दूसरे चित्र से रखता है, ठीक है, यानी कि जो रिलेशन इनमें है वही रिलेशन आगे बनेगा, क्लियर। तो यहाँ से हमने देखा एक रेक्टेंगल है, यानी कि एक आयत है और एक सर्कल है, ठीक है। तो अब जैसा ये सर्कल इन्होंने दे रखा है तो इसका मतलब सर्कल के अंदर इन्होंने क्या किया है, तीन, ये ये देखिए एक डंडा है और एक बीच है, या फिर हम कह सकते हैं तीन टुकड़ों को इन्होंने जोड़ दिया है, ठीक है। तो यहाँ भी हमें तीन टुकड़े ही चाहिए, या फिर एक बड़ा सा डंडा और एक छोटा सा डंडा चाहिए। तो इसमें तो चार हो गए, इसमें एक ही है, ठीक है, और इसमें भी एक है। यहाँ से देखो जो सर्कल के अंदर है वही यहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर एक जो होगा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमें बताना है, उस विकल्प का चयन करें जो नीचे दिए गए शब्द की श्रेणी से संबंध रखता हो, सिनेमा, अभिनेता और निर्देशक। तो इसी कैटेगरी का हमें वर्ड देखना है, तो थिएटर जो होगा वो इसी कैटेगरी से है, यानी कि डी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। 46 नंबर है, मक्खन दूध से, मक्खन दूध से, यानी कि मक्खन कहाँ से निकलता है, दूध से निकलता है, उसी प्रकार संबंधित है जैसे कागज जो है वो लुगदी से, ठीक है, लुगदी से बनता है कागज, ठीक है। मक्खन किससे बनता है, दूध से, और कागज किससे बनता है, लुगदी से बनता है, ठीक।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आरेख बैंगन भोजन सब्जी को सही ढंग से प्रदर्शित करता है? ठीक है, तो भाई साहब सब्जी जो होगी तो सब्जी के अंदर तो सारी चीजें होंगी, यानी कि मीट भी होगा उसके अंदर, चाइनीज खाना भी होगा, बहुत सारी चीजें होंगी, तो सब्जी का एक बड़ा सा होगा, ठीक है। और एक होगा किसका, सॉरी भोजन, आ, भोजन का सबसे बड़ा होगा क्योंकि भोजन के अंदर बहुत सारी चीजें। फिर भोजन के अंदर आएगा सब्जी, सब्जी अंदर मत डालो, यहाँ लिख लो, ठीक है, सब्जी। और सब्जी के अंदर क्या होगा, ये एक बैंगन होगा। सब्जी तो बहुत सारी है, बैंगन गोभी है, तो या तो इस तरीके का देखेगा, ठीक है, हाँ यही दिख रहा है बी वाला ऑप्शन, लेकिन इसमें एक गड़बड़ है, ये जो टेक्स्ट बुक पता नहीं कहाँ से लाता है, इसमें चार सर्कल दे रखे थे, मतलब एक एक सर्कल और था इसमें, ठीक। और इसका आंसर जो होगा ये वाला होगा। अब ये वाला कैसे होगा, देखो ये वाला जो साइन है ये हो गया हमारा भोजन का, ठीक है, क्योंकि इसके अलावा भी हमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो मतलब सब्जी के अलावा मिलती हैं। ये सब्जी का है और ये जो है बैंगन का है, क्लियर। तो भोजन के अंदर ये वाला जो पार्ट होगा, ये अंडा, मांस और चाइनीज़, मतलब भोजन में तो हम बहुत सारी चीज़ें खाते हैं ना, ब्रेड है, तो ये सारा पार्ट ये वो चीज़ हो गई, ठीक है। अब हम सब्जी के अंदर एंटर कर गए भोजन के साथ, ठीक है, हमने सब्जी खाना है, तो सब्जी में यहाँ पर गोभी आ गया, आलू आ गया, मटर आ गई, बहुत सारी चीज़ आ गई। अब बैगन भी दे रखा था तो बैगन से भी टच हो गया ये, ठीक है। तो ये सी वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। इस वाले में क्या था, सर्किल ज़्यादा थे, तीन नहीं थे, क्योंकि दोनों ऑप्शन फिर एक से नहीं हो जाते। तो मैंने पेपर देखा है, ठीक है, तो पेपर में ये वाला जो है चार सर्कल थे इसके अंदर। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। यदि किसी भाषा में ये कोडिंग कर दी गई है, गर्ल्स आर वेरी ब्यूटीफुल, इन्होंने इसको बता दिया, इतना लिख दिया इन्होंने। अब इन्होंने क्या लिखा है, ब्यूटीफुल पर्सन नीड इंकरेजमेंट। तो ये मतलब इस तरह की कोडिंग दे रखी है और हमें बाद में क्या पूछा है, तो उसी भाषा में इंकरेजमेंट का कूट बताना है कि इंकरेजमेंट को क्या लिखा है इन्होंने। तो हमें क्या करना है, जो जो सेंटेंस मैच कर रहे हैं उनको देख लेते हैं। देखो ब्यूटीफुल यहाँ पर भी है और ब्यूटीफुल यहाँ पर भी है। अगर इसका नंबर देखें हम नाइन टू थ्री फोर है, इसमें क्या है फोर फाइव सिक्स सेवन है, तो इसका मतलब फोर दोनों में कॉमन है, तो फोर कॉमन है और ब्यूटीफुल इन दोनों में कॉमन है। तो ब्यूटीफुल का हम कह सकते हैं, हम यहाँ से ब्यूटीफुल का मतलब कितना हुआ, चार आ गया, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, इनकरेजमेंट देखो इसमें भी है और इनकरेजमेंट इसमें वाली में भी है, clear. Beautiful person need encouragement और इंकरेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। तो अब यहाँ से अगर हम देखें, यहाँ थ्री फाइव एट वन है, थ्री फाइव एट वन है, और यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, ब्यूटीफुल, अच्छा ये है, हाँ इसकी कोडिंग ये है थ्री फाइव एट वन, और ये यहाँ पर हमारा फोर तो चला गया, अब बचा है हमारे पास फाइव सिक्स सेवन। तो देखो फाइव यहाँ भी है और फाइव यहाँ भी कॉमन हो रहा है, ठीक है। इंकरेजमेंट इसमें भी कॉमन है, इंकरेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसका फाइव, ठीक है। और यहाँ पर भी देखो पर्सन नीड इंकरेजमेंट तीन बचे हैं, तो इंकरेजमेंट यहाँ भी कॉमन है, तो दोनों में कॉमन इंकरेजमेंट वर्ड आ रहा है और जो नंबर आ रहा है दोनों में कॉमन वो यहाँ पर फाइव सिक्स सेवन है, यहाँ पर थ्री फाइव एट है, तो फाइव जो है दोनों में कॉमन है, तो हम कह सकते हैं कि इंक्रेजमेंट के लिए जो यूज हुआ है वो फाइव का यूज हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से हमें जो है मैच करना है, जो उसने इंग्लिश में या फिर हिंदी में जिसमें भी वो दे रखा है वो वर्ड मैच करने हैं, और जो उसको कोड दे रखा है वो उनमें देख लेना है कौन सा कॉमन है, ठीक। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरी संख्या से वही संबंध रखता है जो दूसरी संख्या पहली से सकती है। तो ग्यारह का स्क्वायर कर दीजिए और माइनस वन कर दीजिए, ठीक है। तो हमें मिल गया एक सौ बीस। पंद्रह का स्क्वायर करेंगे दो सौ पच्चीस होता है और माइनस वन कर देंगे तो दो सौ चौबीस आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक जो होगा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। निम्न श्रृंखला को पूरा करें, ठीक है। डेढ़ है, डेढ़ के बाद तीन हुआ यानी कि डेढ़ इसमें जुड़ गया, फिर तीन से साढ़े चार हुआ, डेढ़ जुड़ा, छः हुआ, डेढ़ जुड़ा, साढ़े सात हुआ, डेढ़ जुड़ा, और साढ़े सात से नौ हुआ, डेढ़ जुड़ा, और नौ में डेढ़ जोड़ेंगे तो साढ़े दस हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पीपल को इन्होंने क्या लिख दिया, पीपल को इन्होंने क्या लिखा, E L P O E P. अगर हम इसको देखें इस तरीके से पढ़ें, ठीक है, तो हमें क्या दिख रहा है कि ये उल्टा कर दिया इन्होंने, यानी कि ई को पहले लिख दिया, एल को बाद में लिखा उसके, फिर पी लिखा, फिर ओ लिखा, फिर ई लिखा, पी लिखा, यानी कि उल्टा लिख दिया। तो उल्टा हम लिख देंगे तो C O U N T R Y country, यानी कि डी वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जो निम्न शब्द हैं उनका सार्थक क्रम व्यवस्थित करना है। तो लाल किला है, विश्व है, दिल्ली है, भारत है, ब्रह्मांड है। तो सबसे पहले क्या है, लाल किला आएगा, ठीक है। लाल किला कहाँ पे है, दिल्ली के अंदर है, तो दिल्ली आ जाएगा। दिल्ली कहाँ पर है, भारत के अंदर है, तो भारत का साइन आ जाएगा चार नंबर। और भारत कहाँ पर है, विश्व के अंदर है, विश्व में यानी कि दो आ जाएगा। और विश्व कहाँ पर है, ब्रह्मांड के अंदर है, तो पाँच। तो एक तीन चार दो पाँच, एक तीन चार दो पाँच, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा वो इसमें सही हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, कोई भी देश इन दिनों पूरी तरह आत्मनिर्भर नहीं है, ठीक है। ये आत्मनिर्भर लिखा है, आत्मनिर्भर लिखा है ये, कोई भी देश इन दिनों पूरी तरह आत्मनिर्भर नहीं है। तो निष्कर्ष क्या दिए हैं, सामान्य रूप से देशवासी आलसी हो गए, तो ऐसा तो कुछ भी आ, मतलब प्रतीत नहीं हो रहा जो हमारा कथन है, ठीक है। वह सब कुछ पैदा और उत्पादित करना असंभव है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, सब कुछ पैदा और उत्पादित करना तो असंभव बात है जिसकी एक देश को जरूरत होती है, तो इसीलिए कोई भी देश जो है आत्मनिर्भर नहीं है। तो हम कह सकते हैं दो वाला जो है वो थोड़ा सॉलिड है और मैच भी कर रहा है, तो केवल दो जो है अनुसरण करेगा। ऑप्शन बी जो होगा वो इसका करेक्ट हो जाएगा।
डायरेक्शन से क्वेश्चन है, <clears throat> रानी जो है वो अपने घर से पंद्रह मीटर सामने और फिर पंद्रह मीटर दाएं चलती हैं। ठीक है, तो भैया इनका घर मान लो कि ये घर इनका बना हुआ है, ठीक है, अब वो सामने है यानी कि ऊपर को चला लो, तो पंद्रह मीटर सामने चलती हैं वो, फिर पंद्रह मीटर दाएं, ठीक है, तो दाएं जब चलेंगे तो पंद्रह मीटर इधर को चलेंगी वो, पंद्रह मीटर दाएं चलती हैं। उसके बाद हर बार वो क्या बाएं मुड़ती हैं, ठीक है, तो बाएं मुड़ेंगी तो यानी कि ऊपर को जाएंगी, और हर बार बाएं ही मुड़ देंगे तो सबसे पहले वो दस मीटर चलती हैं, फिर बाएं मुड़ेंगी तो वो पच्चीस मीटर चल रही हैं, यानी कि ये इतनी चल गई। अब यहाँ तक तो ये पंद्रह हो गया, ठीक है, तो ये कितना हो गया, दस हो गया, ठीक, क्लियर। अब वो फिर बाएं मुड़ेंगी तो बाएं मुड़ेंगी पच्चीस चलेंगी, यानी कि पच्चीस ये बिल्कुल वहीं आ गई, यानी कि अगर हम यहाँ से देखें तो ये दस है और ये पंद्रह है, तो पच्चीस हो गया टोटल, ठीक है, टोटल कितना है, पच्चीस है। अब क्या पूछा, ये ये जो डिस्टेंस है ये पूछिए, तो हमें दिख रहा है ये क्लियर, ये कितनी है, दस है, ठीक है, तो दस मीटर दूर जो है वो अपने घर से रह गई है। अब वह कितने घर से, अब वह वह अब अपने घर से कितनी दूर है, दस मीटर दूर है, ठीक है, ये दस मीटर ही तो हुआ, तो दस मीटर दूर हो गई। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, और यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स है, यानी कि यहाँ पर क्या आना है ये हमें बताना है। तो देखो ए के बाद बी आया, बी के बाद सी आया, सी के बाद डी आया, तो डी के बाद क्या आना चाहिए, ई आना चाहिए। दो का डबल चार हुआ, चार का डबल आठ हुआ, आठ का डबल सोलह हुआ, सोलह का डबल बत्तीस हो गया, ठीक है। सी के बाद डी आया, डी के बाद ई आया, ई के बाद एफ आया, एफ के बाद जी आना चाहिए, तो ई बत्तीस जी, यानी कि इस ब्लैंक में ई बत्तीस जी आना चाहिए, बी वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो काफ़ी इजी पेपर था जो री एग्जाम हुआ था दो हज़ार सोलह वालों का। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, प्रश्न ए बी सी डी और ई में सबसे हल्का कौन है ये हमें बताना है। कथन हमें दे रखे हैं, सी बी और ई से भारी है, ठीक है, तो भारी वाले हम ऊपर लिखते हैं और नीचे वाले हल्के वाले जो नीचे लिखेंगे। तो सी जब भारी है किससे, बी और ई से, तो बी भाई साहब या तो यहाँ भी हो सकता है या फिर यहाँ भी हो सकता है या फिर बराबर में भी हो सकता है, लेकिन सी से नीचे ही होगा, ठीक है। तो तीन पोजीशन हो सकती है ई की, क्योंकि ई के बारे में भी बताया नहीं। लेकिन डी से हल्का है, तो भैया डी से हल्का है तो डी ऊपर आ गया इसके, सी जो है डी से हल्का है तो डी ऊपर आ जाएगा भारी, क्योंकि हमने कहा कि भारी वाले ऊपर लिखेंगे, ठीक है, हल्के वाले नीचे। और फिर एक और बात इन्होंने कह दी कि डी जो है सबसे भारी नहीं है। जब डी सबसे भारी नहीं है तो एक और बचा बंदा यानी कि ए, वो सबसे भारी हो जाएगा, ठीक है। अब दोनों कथन का हमने यूज तो कर लिया। हमसे पूछा क्या गया था कि ए बी सी डी और ई में सबसे हल्का कौन है, यानी कि नीचे वाला पूछा गया था, ठीक है। तो नीचे वाले में तो दो बंदे आ रहे हैं, इनकी पोजीशन भी हमें क्लियर नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि जो कथन एक और दो है दोनों एक साथ भी प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर हम क्लियर नहीं हो पा रहा है कि बी हल्का है कि ई हल्का है, ठीक है, इन दोनों के बारे में कुछ भी नहीं बताया, तो हम इसका आंसर नहीं कर पाएंगे कि सबसे हल्का कौन सा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अमुदा की कॉलेज बस जो है उसका मुंह उसके कॉलेज पहुंचने की ओर उत्तर था, यानी कि मान लो कि ये अमुदा का कॉलेज है, यहाँ पर बना हुआ है, ये कॉलेज है, यहाँ पर इनकी बस आ गई, ठीक है, इतनी बड़ी तो होगी बस, हम्म, बस आ गई। अब अमुदा के घर से रवाना होने के बाद, ठीक है, घर से जब वो चली उसके अमुदा के घर से, तो वो दो बार तो दाएं मुड़ी और फिर कॉलेज पहुंचने से पहले एक बार बाएं मुड़ी। तो जब बाएं मुड़ेगी कॉलेज पहुंचने से पहले, तो इसका मतलब जो बस थी वो इस डायरेक्शन में थी, तभी तो वो अपने, आ, ये इसका राइट हैंड साइड होगा और ये लेफ्ट हैंड साइड होगा, बाएं तभी तो मुड़ेगी, ठीक है। अब बाएं मुड़ गई एक बार, ठीक है, लेकिन एक बात और इन्होंने कही थी कि वह दो बार दाएं भी मुड़ी है उसके घर से पहले, तो दाएं कब मुड़ेगी, यानी कि इस डायरेक्शन में चल रही होगी पहले, तभी तो वो ये रा-, ये राइट हैंड साइड है और ये लेफ्ट हैंड साइड, तभी तो ये दाएं मुड़ेगी, ठीक है। अब एक बार और दाएं मुड़ना था इसको, यानी कि वो इस डायरेक्शन में चल रही होगी, तभी तो ये राइट हैंड साइड हुआ, ये लेफ्ट हैंड साइड, तभी तो वो इस साइड में मुड़ी। तो एक और दो, दो टर्न हो गए, एक स्कूल से पहले तीन टर्न हो गए, यानी कि अब यहाँ पर इसका अमुदा का यहाँ कहीं घर होगा, ठीक है, अमुदा का यहाँ कहीं घर है, ओके। तो अब बताना क्या है हमें, अमुदा के घर के सामने वाले स्टॉप से रवाना होने के समय बस का मुंह जो है किस डायरेक्शन में, तो हमें क्लियर दिख रहा है ये बस का जो डायरेक्शन है, बस की डायरेक्शन है वो किधर है, पश्चिम की तरफ है, क्योंकि अगर हम देखें तो ये पश्चिम होता है, ये पूरब होता है और ये उत्तर होता है और ये दक्षिण होता है, ठीक है, तो ये पश्चिम की तरफ है, क्लियर। अगला क्वेश्चन है, कुमार ने कहा है, ठीक है, अब कुमार ने क्या कहा है, ये लड़की जो है मेरी माँ, तो भैया कुमार से ही रिश्ता शुरू करते हैं, कुमार मेरी माँ यानी कि कुमार की माँ के पोते, यानी कि इनके लौंडे की बात चल रही है, के पोते की पत्नी है। कौन? वो लड़की, वो लड़की इनके पोते की पत्नी है। तो इनकी कौन हुई? इनकी पुत्र वधू हो गई भैया, पुत्र की बीवी हो गई। तो ऑप्शन ए जो होगा वो इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कथन निष्कर्ष से सभी महिलाएं जो है वो फूल हैं। तो सभी महिलाएं फूल हैं और ये हकीकत है, सभी महिलाएं जो हैं फूल ही होती हैं। फूल आ गया, ठीक है। और सभी फूल जो हैं वो तोते हैं, तो अब क्या है, सभी महिलाएं तोते हैं, बिल्कुल हम कह सकते हैं इस बात से ये सही है, सभी महिलाएं जो हैं वो तोतों के अंदर आ रही हैं। सभी तोते महिलाएं हैं, ये वाला पार्ट तो भैया कुछ नहीं है महिलाओं वाला, तो ये गलत हो गया। तो एक जो है वो ऑप्शन ए जो होगा वो सही होगा, केवल निष्कर्ष एक जो है वो अनुसरण करता है। लास्ट क्वेश्चन की तरफ पहुंच चुके हैं। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दीजिए और साथ ही शेयर भी कर दीजिए उन सभी तक जो UPSSSC VDO 2018 या फिर जूनियर असिस्टेंट 2022 की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो क्वेश्चन है लास्ट, क्या हमारे देश में लग्जरी होटल प्रतिबंधित कर देना चाहिए? ये हमें प्रश्न है हमारे पास, ठीक है, और इसके तर्क दिए गए हैं, वो पढ़ लेते हैं। नहीं, जो धना धनाढ़ है, मतलब जो रईस आदमी है, ठीक है, जिनके पास पैसा है, विदेशी पर्यटकों को ठहरने के लिए कोई स्थान नहीं रहेगा, ठीक है, हाँ सही बात है, लग्जरी लोग जो आते हैं बाहर से, विदेश से, जिनके पास पैसा है वो कहाँ रहेंगे फिर। <clears throat> तो ये तर्क हम अभी रख लेते हैं, स्ट्रांग है। हाँ, यहाँ वे स्थान, अच्छा प्रतिबंधित कर देना चाहिए, ये कह रहे हैं हाँ यहाँ ये वह स्थान है जहाँ से अंतर्राष्ट्रीय अपराधी अपना काम करते हैं। तो ऐसा तो नहीं है यार कि लग्जरी होटल में जाकर रुकेंगे। अगर आतंकवाद उनको करना है आतंकवादियों को, तो वो चीप वाले उसमें भी रहेंगे। और लग्जरी में तो वैसे भी भैया फाइव स्टार जो होटल होते हैं उनमें इतनी चेकिंग होती है तो अपराधी तो वहाँ जाएगा भी नहीं, ठीक है। तो वो तो छोटे मोटे जो चार सौ पाँच सौ रुपये मिल जाते हैं उनमें रुकेगा, या वो उसे बुक कर लेगा। <laughs> वो तो सबको पता होगा, ठीक है। तो ये तो स्ट्रांग नहीं है, पहला वाला स्ट्रांग है, केवल तर्क एक जो है वो मजबूत होगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।